What's up everybody, कैसे हो आप सभी लोग? एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो के अंदर, जहां पर फिर से हम लोग खेल रहे हैं farming simulator 22 काफ़ी दिनों के बाद में। सो let's go. Sir अगर आपको पता है कि पिछली वाली वीडियो के अंदर क्या हुआ था तो अच्छी बात है, नहीं पता है तो मैं बता देता हूँ। यहाँ पर देखो हमारे पास में बहुत सारे पैसे थे, लिटरली वो जो फार्म था ना, यहाँ पे जो हमने शुगर केन का फार्म लगाया था उससे हमको इतने ज्यादा पैसे मिले थे ना, तो फिर मैंने सोचा था कि यार चलो इन पैसों को ना अच्छे से इन्वेस्टमेंट करते हैं इन पैसों के, है ना। सबसे पहले तो वो देखो वहां पे जो विंड मिल दिख रही है ना, पवन चक्की, तो दो तो मैंने वो लगाई थी और काफी सारी सोलर प्लेट लगाई थी। फिर उसके बाद में हमने यहाँ पर आके ग्रीन हाउस की फार्मिंग भी स्टार्ट कर दी थी, जहां पर अलग अलग टाइप की ना हमने ग्रीन हाउस फार्म लगाए थे। यहाँ पे कुछ तो वाटरमेलन मेलन वाले हैं, ये देखो। बाकी ये क्या चीजें अलग सा, ये समझ में नहीं आया मेरे को, पंपकिन होगा शायद वो। एंड अगर मैं ग्रीन हाउस का प्रोडक्शन दिखाऊं ना तो तुम्हें पता है ना अभी ज्यादा टाइम हुआ नहीं है, मतलब हो गया है क्योंकि मैंने बीच में ना दो तीन दिन में सो के ने स्किप कर दिया था मैंने। लेकिन इधर देखो तुम तो यहाँ पर ये पेलेट आ चुके हैं उठाने वाले, और मैं उठा कैसे पा रहा हूँ इतने भारी को? वेट, इसका अच्छा हाँ सौ किलो का ही है ना, और अपनी कैपेसिटी शायद डेढ़ सौ दो सौ किलो के लगभग ही है, दो सौ ढाई सौ पता नहीं कितनी, तो इतना वजन अपन हाथों से उठा सकते हैं। बाकी इधर देखते तो यहाँ पे देखो यार, यहाँ पे काफी सारा प्रोडक्शन हो रखा। और वेट, मान लो ये तो पूरी लाइन भर चुकी है यहाँ पे, देखो सौ किलो, दो सौ किलो, तीन सौ, चार सौ, पांच सौ, छह सौ, सात सौ किलो तो यहाँ पर हो चुके हैं ये। और मुझे लग रहा है इस पूरे ग्रीन हाउस से ना सिर्फ टोमेटो ही निकल रहे हैं। देखो अगर यहाँ अपन इस फैक्ट्री के अंदर जाके देखें ना, ओ वेट, यहाँ पर सिर्फ टमाटर कैसे हो रहे हैं, यहाँ पे लेट्यूस, स्ट्रॉबेरी, ये चीजें भी होनी चाहिए ना, बट पता नहीं यहाँ पे सिर्फ यही क्यों हो रहा है। और वाटर लेवल देखो बहुत कम हो चुका है। तो यार पानी की प्रॉब्लम तो इतनी ज्यादा आ रही है ना। वेट, यहाँ पर जैसे ये बहुत सारी पेलेट से पूरी लाइन फुल हो चुकी है, तो अगर मान लो नया प्रोडक्शन और आना होगा तो वो कैसे आएगा? वेट, वो कहाँ फेंक दिया नूब। एंड एक बार मैं सोच रहा हूँ इन सबको थोड़ा सा साइड में हटा देते हैं ना, मैं भी क्या पता ये एक ही जगह हो और नया प्रोडक्शन आने को तैयार ही नहीं हो रहा हो, तो इन सब चीजों को यहाँ पे लगा देते हैं। एंड ठीक है, अभी नया प्रोडक्शन जो भी आएगा ना वो सब इधर आ जाएगा। एंड यहाँ तो चलो साइड में जगह है, यहाँ देखो यहाँ तो पूरी लाइन प्लेट से फुल हो चुकी है। अब मान लो नया प्रोडक्शन आना होगा तो वो कहाँ पर आएगा? तो एक काम करता हूँ मैं ना इन बॉक्स को ना इनके ऊपर जमा देता हूँ फिलहाल। अब मेरे को चीज समझ में नहीं आ रही इसकी कि सीड्स लाके मैंने डाल रखी है। देखो यहाँ पर भी सीड्स डाल रखी है, इनको तो उठा नहीं सकता हूँ मैं, बट जस्ट इसकी सीड डालने की पोजीशन पर डाल रखी है मैंने। उसके बाद भी ये सीड ले नहीं रहा है, ना ही फर्टिलाइजर भी डाला था मैंने यहाँ पे। फर्टिलाइजर की केन फिलहाल तो इधर पड़ी है, लेकिन मैंने डालने की कोशिश करी थी बट वो कुछ भी काम नहीं करा। एंड इधर आते हैं तो ये, ये पूरा मेलन का ही है इधर, है ना। वेट, ये मेलन ही है ना। अरे नहीं, ये तो इसका है, ये सूख गए सारे पौधे यहाँ पे, because यहाँ पे पानी नहीं डाल रखा है मैंने। तो यार पानी की इतनी ज्यादा प्रॉब्लम आ रही है ना, तो पहले ना आज मैं इसी को सॉर्ट करने वाला हूँ, वाटर प्रॉब्लम। आज जो छोटी मोटी चीजें हैं ना जो अपने पूरे फार्म हाउस के ऊपर दिक्कतें दे रही है, उन सबको अपन सॉर्ट कर लेंगे। तो ये देखो भाई, मुझे पहले लग रहा था कि इस फार्म से जब अपने शुगर केन निकाले थे ना तो मुझे लग रहा था घास बड़ी हो रही है यहाँ पे, लेकिन नहीं, ये शुगर केन ही बड़े हो रहे थे। बट किसी मैंने प्लांट नहीं करे थे शुगर केन को, लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ पर शुगर केन दोबारा से बड़े हो चुके हैं। लेकिन अभी मैं इनको बिल्कुल भी नहीं काटने वाला हूँ, मुझे पता है शुगर केन काटने में ना दिमाग का दही हो जाता है, तो इसलिए अपन इनको बिल्कुल भी हाथ नहीं लगाएंगे। अब देखो यार तुम्हें पता है ना अपनों ने सोलर पावर लगाई थी काफी सारी, वो देखो दो पंखे वहां पर लगा रखे, प्लस इधर आते हैं ना तो यहाँ पर भी सोलर प्लेट लगा रखी है अपने, वो देखो घर के पीछे लगी हुई है वहां कहीं पे। और मैंने जब इनको लगाया था ना तो मैंने कैलकुलेट करा था कुछ हिसाब। अब यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि नौ हजार डॉलर पर मंथ के सिर्फ इस एक पैनल से मिल जाएंगे अपनों को, लेकिन ऐसा प्रोडक्शन हो ही नहीं रहा है, मैंने देखा है। अब देखो मैं एक बार सो के दिन करता हूँ, ठीक है। आ, ये अपन सुबह नौ बजे का अलार्म लगा देते हैं। अब ये चीज़ ऑलरेडी मैंने देख ली है, लेकिन एक बार और फिर से देख लेते हैं। अब देखो अपनों को प्रॉपर्टी इनकम कितनी हुई है, सिर्फ छः हज़ार आठ सौ डॉलर, जबकि एक बार देखो यहाँ पे कितनी चीज़ें लगा रखी है अपनों ने, एक दो तीन, तीन तो सोलर प्लेट लगा रखी है मैंने। तीनों की अगर इनकम कैलकुलेट करें अपन तो कितनी हो जाती है, सत्ताईस हज़ार तो इन तीनों की हो जाती है, सत्ताईस हज़ार डॉलर। इसके अलावा अपनों ने आ, वो जो फंके है ना बड़े बड़े पवन चक्कियाँ, वो लगा रखी है। और इसकी देखो इस एक से कैलकुलेट कितना हो रहा है विंड टरबाइन से तेरह हजार, तो मतलब ऐसा सोचो कि छब्बीस हजार डॉलर तो उसके आने चाहिए अपनों को पर डे के, छब्बीस हजार इसके आने चाहिए, फिफ्टी के थाउजेंड यानी कि पचास हजार डॉलर के लगभग। लेकिन आ कितना आया, कितना छह हजार डॉलर, और प्रॉपर्टी मेंटेनेंस और पता नहीं क्या क्या पैसे कट गए अपने अलग से। तो ये चीज ना मेरे को समझ में नहीं आया कि ऐसे क्यों हो रहा है अपने साथ में। अब इतनी सारी प्रॉब्लम्स हो रही है ना इस फार्म हाउस के ऊपर। यहाँ पे देखो, यहाँ पर जाके अगर मैं इसके एनिमल्स को चेक करता हूँ ना, आ, एनिमल, तो यहाँ देखो मैंने तीस ये लाके डाली थी, तीस ही मैंने ये भी लाके डाली थी, लेकिन पता नहीं पानी की वजह से, देखो पानी का लेवल जीरो है ना यहाँ पे, पानी और खाना इनको सही से नहीं मिल रहा ना, तो ये भी मर गए। देखो तीस में से ये सिर्फ उनतीस ही रह गई है, इधर तीस में से सिर्फ दो मर गए, अट्ठाईस ही रह गई है। एंड अगर मैं एक और दिन करके बताऊँ ना, वेट एक और डे करते अपन नया, तो अपने को ना यहाँ पे नोटिफिकेशन आ जाएगी साइड में कि कितने जानवर अपने मर गए, ठीक है ना। ऑल राइट, सो यहाँ पर अपना, ओ देखो प्रॉपर्टी इनकम, ओ इनकम आ गई, ठीक है ठीक है ठीक है, फाइनली इस बार आई चौबीस हजार डॉलर की, तो कुछ भी फिक्स नहीं है। अब काउ बान में देखो एक गाय मर गई, पांच अलग गाय मर गई, मतलब छह टोटल, ठीक है ना। एक तो ओल्ड एज की वजह से, पांच मरी है कितनी बेड हेल्थ की वजह से, छह शीप और इतनी सारी काउ, कितने जानवर मरे जा रहे हैं अपने, क्यों? क्योंकि इन लोगों को पानी मिल नहीं रहा है। तो अभी पता है मैं सबसे पहले तो एक चीज करने वाला हूँ कि मेरे पास में एक गाड़ी खरीदी थी। देखो लास्ट टाइम ना मैंने ये वाली गाड़ी लीज पे ले रखी है I think शायद से, अगर मैं लीजिंग व्हीकल में देखो ना, ओके लीज पे ले रखा है इसको मैंने, क्या क्या अभी पैसे है नहीं ना अपने पास में। तो प्रॉपर्टी इनकम ना बिल्कुल फिक्स नहीं है, मतलब ये जो सोलर प्लेट वगैरह लगा रखी है ना अपनों ने, इनकी इनकम बिल्कुल भी फिक्स नहीं है, कुछ भी आ सकता है कहने का मतलब। तो अभी सबसे पहले मैं जाता हूँ अपना जो वाटर टैंक है ना, पहले तो मैंने एक चीज सोची है कि ये वाला वाटर टैंक मैं हंड्रेड परसेंट बेचने वाला हूँ, ये बहुत छोटा है और इससे पानी डालूंगा ना मैं काम ही खराब हो जाएगा। इसके अंदर वैसे बिल्कुल भी पानी है नहीं देखा जाए तो। तो चलो इस वाले को बेच देते हैं अपन जल्दी से। आ, यहाँ पर ये जो वाटर का टैंक है ना, मेरे को ये खरीदना है बड़ा वाला, जो कि बत्तीस हजार लीटर का है। लेकिन दिक्कत ये है कि जितनी इसकी प्राइस ना उतने ही पैसे अपने पास में पड़े हुए हैं, अपने पास में एक्स्ट्रा पैसे बिल्कुल नहीं बचेंगे। और देखो यहाँ पे थोड़ा और आगे आते हैं ना तो यहाँ पर एक और टीएमआर बनाने का मिल चुका है अपने को। ये देखो नया टीएमआर बनाने का आ गया है इसके अंदर, जिसकी कैपेसिटी भाई पैंतालीस हजार लीटर है। तो आज ना मैं ये वाला भी जरूर खरीदने वाला हूँ, because जो आ, अच्छा खाना होता है ना मिक्स फूड, वो अपन जरूर से इनके लिए बनाने वाले हैं, तब भी ये लोग ना इनकी जो प्रोडक्टिविटी है वो सारी चीजें ना बहुत ही सही तरीके से करेंगे। तो चलो यार अब अपने पास में पैसे इतने कम है ना कि मुझे समझ में नहीं आ रहा कि सीधे चीजें खरीदे या फिर अब देखो ये पैलेट तो अपने जो खरीद रखा था ना लास्ट टाइम, जो अपन सीड के चक्कर में इसको खरीद लिया था गलती से। अब फटाफट से चलते हैं अपन अपने घर पर, अपने ग्रीन हाउस के ऊपर, क्योंकि वहां पर बहुत सारे ऐसे टमाटर के पैलेट पड़े हुए हैं। तो मुझे लग रहा है अगर अपन उन सबको बेच के आएंगे ना एक बार तो बहुत ही ज्यादा खतरनाक बेनिफिट होने वाला है। और उसके बाद अपन शायद वाटर टैंक और जो टीएमआर मशीन है वो दोनों ही चीजें खरीद पाएंगे अपन। वैसे यार मैं बिल्कुल भी नहीं चाह रहा था सच में कि यहाँ पे शुगर केन बड़े हो जाए। मैं अबे क्यों बड़े हुए शुगर केन, मेरे को समझ में नहीं आई ये चीज़। मैं सच्ची बिल्कुल नहीं चाहता हूँ शुगर केन की फार्मिंग करना। तो चलो यार ये देखो भाई यहाँ पर जस्ट देखो यार, मैं बस इनको साइड में हटा रहा हूँ और थोड़ी थोड़ी देर में यहाँ पे प्रोडक्शन बनता जा रहा है इन चीज़ों का। और मैं डायरेक्टली लोड तो डेफिनेटली नहीं करवा सकता, बे-, बेल्ट हटा लेते पहले तो। और देखो मैं डायरेक्ट लोड नहीं करवा सकता हूँ इन चीज़ों को, तो मेरे को एक एक चीज़ को उठा उठा के इसके ऊपर रखना पड़ेगा। ओके वेट, मेरे को अब किस हिसाब से रखूंगा कि बहुत सारे पेलेट भी आ जाए। और अगर मैं ऐसे रखता हूँ ना कोने पे टिका के, ठीक है, तो मैं चाह रहा हूँ कि बहुत सारी चीज़ें अपन एक साथ में ले जाए, है ना, तो इसलिए मैं बिल्कुल कोने कोने पे रख रहा हूँ। ये देखो कोने से थोड़ा बाहर निकलते हुए, ताकि यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा पेलेट आ सके। काफ़ी सही रहेगा ना ऐसे रखने पे, तो ऐसे बिल्कुल बस नीचे ना गिर जाए और कोई दिक्कत नहीं है। अबे यार ये तो गिर ही जा रहे हैं, मैं मतलब कैसे रखूं इनको कि ये सही से भी रखा जाए यहाँ पे। मतलब मैं चाहूँ तो बीचों बीच में ऐसा रख सकता हूँ, पर मैं वो नहीं चाह रहा हूँ। मैं चाह रहा हूँ ज़्यादा से ज़्यादा ले चले अपन एक बार में, इसलिए मैं ना इनको बिल्कुल कोने टू कोने लगाने की ट्राई कर रहा हूँ, ऐसे एच टू एच। ओके ठीक है, नीचे मत गिरना भाई तू। मैं चाहूँ तो बेल्ट, ओ बेल्ट लग, लगा सकता हूँ ना मैं। चलो ये वाला बेल्ट से इनको कनेक्ट कर देते एक बार, एंड ये वाला लाके ना अब लगाते यहाँ पे, ठीक है। रुको वेट, ये कहाँ उल्टा हो गया यार, इसको सीधा करते हैं पहले तो। ऑल राइट, एंड अब इसको रखते जस्ट इसके पास में। और यार ये कितना परफेक्टली, ये देखो आ गया ना मजा। अभी अपन जस्ट ये करते हैं, इधर आके ये बेल्ट हटा के ये दोबारा से बेल्ट लगा दे। ये देखो गिरने ही वाला था यार, बट ठीक है पकड़ लिया दोबारा से उसको। मैं, मैं, मैं ये सब देख के ना मेरे को ऐसा लग रहा है कि मेरे को वो ट्रेलर खरीद लेना चाहिए यार, ठीक है। एफपीएस इशू आएगा उसके अंदर, फ्रेम रेट इशू, बट ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। खैर एक बार इसके अंदर बैठता हूँ मैं गाड़ी के अंदर। अरे बैठ जा, गाड़ी के अंदर नहीं बैठ पा रहा हूँ बताओ। अभी क्या करते हैं, सबसे पहले मैं बेल्ट हटा के बेल्ट लगा देता हूँ जल्दी से। ये देखो सारी चीजें बेल्ट के अंदर कवर हो गई है। अभी भी ऊपर जगह है, तो मैं अभी भी ये जो दो तीन प्लेट है ना ये इसके ऊपर डेफिनेटली रख सकता हूँ। तो इन प्लेट को भी इसके ऊपर डाल ही देते हैं, बेल्ट लगा के बेल्ट हटाते हैं। यहाँ पर थोड़ी और जगह है क्या, मैं एक काम करता हूँ, आ, ओ नहीं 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 नहीं, नहीं, आराम से आराम से आराम से। ये तो ना एकदम ही खत्म गिरने की ही कंडीशन में लग रहा है मेरे को। अब भी गिर जाएगा, थोड़ा सा स्पीड में टर्न कर दिया ना मैंने इसको, अब भी यहीं का यहीं गिर जाएगा। बाय the way इसको tomato is not accepted here. अबे हमें को बेचने थोड़ी क्या, क्या बातें कर रहे हो यार। वैसे कितने टोमेटो ये, ये है टोटल छह हजार पाँच सौ क्या चीजें। ओ वेट, इसके अंदर स्ट्रॉबेरीज भी है। अरे वेट वेट वेट, मैं समझ गया, ये जो ऊपर का पेलेट है ना ये स्ट्रॉबेरी का पेलेट है दरअसल, वो स्ट्रॉबेरी का है ना कि टोमेटो का। तो एक इधर डालते हैं, बाकी गिर जो भी है आ, इधर ट्राई करते हैं थोड़ा और चढ़ जाए। बाय the way मैं अभी जाके ना तुरंत, अभी वैसे ट्रेलर की जरूरत है नहीं, because जितने भी है ना ये सब तो उन्होंने चढ़ाई लिया ना, फिर क्या दिक्कत हो गई। तो इसको ऊपर फेंक देते हैं इसे। अब एक काम करता हूँ, एक और पेलेट इधर लाता हूँ। अच्छी बात यह है कि पेलेट से ना टमाटर निकल के गिर नहीं रहे नीचे। बाकी इसको यहाँ से ऐसे फेंकते हैं अपन। ओ वाह चला गया यार, ये कितना सही है। एंड लास्ट एंड प्लीज ये भी चला जाना। एंड अरे यार ये नीचे आ गया फिर से। <laughs> टमाटर पता नहीं कैसे चिपके हुए, गिर नहीं रहे बिल्कुल पेलेट से।
तो इसको ऐसे करके और अरे वाह यार, ये देखो कितना सही तरीके से गया ओपन। इसको इधर से लाके ना इधर से फेंकते ओपन। वैसे फेंकने की क्या जरूरत है, अपन रख भी सकते हैं इसको तो। तो जस्ट इसे रख देते हैं इसको एंड डन। अभी वैसे पेलेट तो काफी सारे हैं और, और आ जाएगा क्या? के ये फेंका एंड ये चला गया, चलो बढ़िया। अभी और जगह है, थोड़ी और जगह दिख रही है मेरे को। ऐसे कैसे यार, इतनी जगह पड़ी हुई है, खाली थोड़ी जाने देंगे। अरे नहीं नहीं नहीं, वो एक गिर गया उधर से। ओके ठीक है, ये टिक गया तगड़े तरीके से ऐसे रखना। अरे वाह ठीक है, ये रखा गया। एंड क्या लास्ट एक आध और आ जाएगा कहीं ना कहीं। रुको, सबसे पहले ना मैं इनको बेल्ट में कवर कर लेता हूँ। यहाँ पे बहुत सारे हैं तो फटाफट से बेल्ट खोल के बेल्ट लगा देता हूँ। तो ये देखो ये सारे आ चुके हैं इसके अंदर कनेक्टेड। लास्ट पेलेट एंड उधर तो कुछ नहीं है ना। वेट इधर आके देख लेता हूँ मैं, इधर भी नहीं है, इधर भी नहीं है एंड इधर भी नहीं है। एक्चुअली या, ओ यहाँ एक पेलेट अपना पड़ा हुआ है, तो यहाँ इसलिए नहीं है क्योंकि इसमें ना पानी नहीं दिया था अपनों ने। खैर जो भी है, ये एक दो पेलेट और बचे हुए हैं तो इनको भी चढ़ा देते हैं सही से ऊपर। डन। जस्ट एक बार ना वो <laughs> गाड़ी को देखो यार, गाड़ी को I mean wait, इसको ना इसके ऊपर चढ़ के इसको भी ऊपर ही टिका देते हैं, टिक जाएगा। अरे वाह टिक गया। ऑलराइट, सो चलो यार फाइनली बहुत ही ज्यादा लंबे टाइम के बाद में मैंने सारे पेलेट इस गाड़ी के ऊपर चढ़ा दिए फाइनली। एंड अभी एक बार ना इस गाड़ी का लुक देखो, क्या ही ओवरलोडेड दिख रही है। और एक बार है ना इधर चल के इस फार्म हाउस पे देख लेते हैं। तो ओके ठीक है, नए पेलेट कुछ भी नहीं बने, और वो इसलिए नहीं बने because यहाँ पे वाटर कमी हो चुकी है पानी की। तो पानी वगैरह अभी लाते हैं अपन टैंक वैंक खरीद के। फिलहाल अपना जो पिकअप है ना वो हो चुका है ओवरलोड, तो इसके अंदर बैठते हैं। एंड अब ध्यान से चलाना पड़ेगा because थोड़ा भी अगर मैंने इधर से उधर, ये देखो इसका सस्पेंशन देखना बस खाली, थोड़ा भी इधर से उधर हुआ ना तो ये नीचे गिर जाएगा, पूरा ही टर्न हो जाएगा ये। तो इसलिए ना बहुत ही केयरफुली चलाना पड़ेगा इसको। तो चलो यार सुपरमार्केट तो मैंने देख ही रखी है, हजारों बार जा चुके हैं वहाँ पे। ओ वेट, ये क्या हुआ? काम करता हूँ इसको यहाँ पे रख देता हूँ मैं अपनी गाड़ी के सामने एंड let's go. अभी चलते हैं, मेरी गाड़ी के सामने आ रहा है लेकिन चलो ठीक है, अपन ना ऐसे बहुत ही आराम से धीरे धीरे ले चलते हैं इनको। मैं इसको फास्ट चला सकता हूँ बट मैं नहीं चला रहा हूँ क्योंकि मैं थोड़ी भी मैंने स्पीड बढ़ाई ना तो जस्ट देखो ये कैसे डोल रही है इधर से उधर, ये अब भी गिर जाएगी यहीं की यहीं। और इसको उठाने के लिए दोबारा मेरे को ना कोई सा कोई सा ट्रैक्टर वगैरह लेके आना पड़ेगा। और टायरों को देखो एक बार यार, पूरे ना दब चुके बेचारे हवा के मारे। बाकी तो काफी मस्त है, आ, पहली बार मैं इतना अच्छे से ट्रांसपोर्ट कर रहा हूँ। ओ वेट, एक चीज रुको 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 रुको, एंड एक बार चलते हैं अपन कॉन्ट्रैक्ट के अंदर। एंड कॉन्ट्रैक्ट के अंदर फाइनली यार, फाइनली कोई तो लोग मिले हैं जो अपनों को सप्लाई एंड ट्रांसपोर्ट के कॉन्ट्रैक्ट दे रहे हैं। ये देखो कितने महंगे महंगे, ये वन मिलियन का कॉन्ट्रैक्ट है प्लैंक का, वन मिलियन का प्लैंक का, ओट का, अंगूर का, मिल्क का, काफी बड़े बड़े कॉन्ट्रैक्ट है। तो चलो आज अच्छी बात यह है कि अपने पास में कॉन्ट्रैक्ट है तो अपन ये टोमेटो एक बार सप्लाई कर देते हैं और थोड़ी देर बाद ना अपन कॉन्ट्रैक्ट जरूर से लेंगे because अपने पास में काफी ज्यादा पैसों की दिक्कत चल रही है। और सतहत्तर हजार कैसे हो गए मेरे पास में। एक बार गाड़ी को देखो, टा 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 ए टा, ऐसी डोल रही है ना, जबकि कितनी धीरे चल रही है, सिर्फ दस की स्पीड पे इधर से उधर हुए जा रही है। एंड ऑल राइट, फाइनली हम लोग यहाँ पे आ गए। बेल्ट खोल लेते सबसे पहले तो, एंड सारे बिखर गए भाई देखो। <laughs> कैसे करे अनलोड, खाली करवाना है मेरे को यहाँ पे इनको। ओके काम करता हूँ मैं, एक एक प्लेट में खुद ही उठा उठा के यहाँ पे डाल देता हूँ, तो यही सही ऑप्शन लग रहा है मेरे को। ऐसे ही बिक जाएंगे। तो देखो आधे अधूरे टमाटर बिके हुए, ऐसे फेंक भी सकता हूँ मैं, पता है। ये लो भाई, ये लो, ये लो, ये लो। देखो एक एक बॉक्स जा रहा ना, इसलिए बड़ा टाइम लग रहा है इनको बेचने में। तो ठीक है ये गया, ये भी बिक जा भाई। एंड फाइनली सारे प्रोडक्ट जितने भी थे ना उनकी आए अपने को उन्नीस हज़ार डॉलर, मतलब बीस हज़ार डॉलर, जो कि ठीक है मेरे ख्याल से वैसे, क्योंकि ये टमाटर ना ज़्यादा टाइम नहीं लगा था इनको अपने को कलेक्ट करने में, मतलब थोड़े टाइम में हो चुके थे। तो चलो यार सबसे पहले तो एक चीज़ करके आते हैं अब जल्दी से, और वो है पानी वाली चीज़ है ना, क्योंकि वो नहीं करेंगे ना तो अपने जितने भी जानवर है ना वो सब के सब मर जाएंगे और अपने पास कुछ भी नहीं बचेगा ले दे के। मुझे पता है अपने को ट्रांसपोर्ट वाला और टास्क करना है एक दो, लेकिन वो करते भी आराम। फिलहाल अपन ये जो टैंकर है ना बड़ा सा, इसको खरीदते हैं और मैं सीधे खरीद रहा हूँ आप, ठीक है। लीज वीज पे लेना आप बंद कर दिया है अपनों ने। एंड बहुत ही बड़ा टैंक है यार, ये तो आएगा भी नहीं इस पे। अब इसको ले जाऊंगा कैसे मैं, रुको इसके लिए ना मेरे को डोली लेके आनी पड़ेगी। एक काम करता हूँ मैं, आ, ये जो ट्रक है ना इसको यहीं पे खुलवा के ट्रक ही ले चलता हूँ, ठीक है। डोली वोली में बड़ा सीन हो जाएगा, पहले मैं कार ले जाऊंगा, फिर कार के पीछे डोली कनेक्ट करूंगा, फिर उस पर कनेक्ट करूंगा, एंड वो बड़ी लंबी रामायण है। तो एक काम करते हैं, ट्रक पड़ा हुआ ही अपने पास में, तो ट्रक को चलाते एकदम मैक्स स्पीड पे। और राइट, एंड इस वाले टैंकर को मैं डेफिनेटली किसी कुएं या फिर किसी ऐसी चीजों से नहीं भरवाऊंगा, नहीं तो ना मेरे पास जितने पैसे बचे ना ये सारे पैसे लग जाएंगे और उल्टे पैसे मेरे को रखने पड़ जाएंगे अगर मैं इसको ना किसी शॉप से भरवाऊंगा ना इसके अंदर पानी। तो इसलिए मस्त आइडिया तो यही है कि रास्ते चलते अपने ना एक नदी आ रही है, तो एकदम नदी के अंदर उतार के भर लेंगे इस पूरे टैंक को। ऑलराइट, ये आ चुकी है अपनी नदी। एंड इसको भरवाएं कहाँ से यार, यहीं से भरवाऊँ क्या, क्योंकि एक तो जगह भी सही होनी चाहिए जहाँ पे अपना ट्रक उतर भी जाए आसानी से एंड दोबारा से चढ़ भी जाए। तो एक काम करते हैं, यही जगह मेरे को ठीक ठाक लग रही है थोड़ी सी, तो इधर ही रिवर्स रिवर्स लेके उतार लेते हैं इसको। ऐसा ना हो जाए कि ट्रक लोड ही नहीं ले उस टैंकर को ऊपर चढ़ाने के लिए, क्योंकि ये जो ट्रक है ना ये बिल्कुल पावरफुल नहीं है यार, मतलब इतना ज्यादा पावरफुल नहीं है। अरे रोक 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 रोक, इसलिए हमको बहुत carefully, wait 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 wait, brake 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 brake. Okay ठीक है, चलो इसको भरवाते हैं। इसको भरने में मुझे पता है डेफिनेटली लगभग लगभग एक मिनट तो हो जाएगा, एक मिनट तो डेफिनेटली लेगा ये भरने में। तो चलो इसको भरने देते हैं और बस I hope कि ये जो ट्रक है ना ये इसको लोड करके ऊपर चढ़ जाए, because इसके अंदर पता नहीं चालीस तीस चालीस हजार लीटर पानी आने वाला है। तो बत्तीस हजार लीटर पानी आया इसके अंदर। अब इसको चढ़ाते हैं एंड प्लीज लोड ले ले यार, ये देखो <laughs> एक ही जगह टायर स्लिप हो रहे हैं इसके। तो ठीक है, अभी चल के ना अपने को सारी जगह पे पानी डालना पड़ेगा और उसके अंदर थोड़ा टाइम लग जाएगा, क्योंकि अपने को काउ बांध में भी पानी डालना है। अब यार ये तो चढ़ ही नहीं रहा है, रुका इसको ना एक आइडिया है मेरे पास में, टेढ़ा टेढ़ा चढ़ाते हैं थोड़ा सा फिजिक्स के अकॉर्डिंग है ना। और राइट, सीधा सीधा नहीं चढ़ रहा है ना, टेढ़ा टेढ़ा तो चढ़ ही जाएगा ना, क्या दिक्कत है। तो ऐसे करके बस नीचे ना गिर जाए, उल्टा मत गिर जाना भाई इधर। ओके ओके ठीक है, done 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 done. अब धीरे धीरे ना लेफ्ट टर्न करवाते हैं, I hope चढ़ जाए। ओ चढ़ गया यार, अरे थोड़ा और, ठीक है ठीक है, चढ़ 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 चढ़, ओके ठीक है चढ़ गया। तो इसे भी चढ़वाना पड़ेगा अपने को अगर, क्योंकि यार बहुत सारा भारी वेट लगा हुआ ना पीछे, तो कैसे लोड लगा है, सीधे रास्ते पे तो चल नहीं रहा है। ओके ठीक है, आ, पानी का ही ना, ठीक है ठीक है। अरे भाई धीरे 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 यार, एक तो कंट्रोल नहीं होता, एक तो इतना वेट है ना। ओके ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, आगे आगे आगे, थोड़ा पीछे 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 एंड डन। ओके ऑलराइट, तो यहाँ पे खाली करते हैं पानी। एंड देखो अपने पास में पानी अपने को कितनी जगह खाली करना है। पहले तो अपन डाल रहे इन काऊ को, तो एक टैंकर काऊ को डाल देंगे, और शिप को डालने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। एंड वेट, ये देखो इसमें तो पानी भी नहीं लिया, इसकी कैपेसिटी दस हजार लीटर है एंड दस हजार लीटर आ गया। यहाँ पे देखो वाटर एकदम फुल कर दिया है अपनों ने। तो अब ये लोग ना पानी से तो नहीं मरने वाली है, हो सकता है खाने से मर जाए because खाना खत्म हो चुका है। यहाँ पे देखो zero litre zero litre zero litre zero litre. And जो बाकी बचा हुआ पानी है ना, ये सोच रहा हूँ मैं थोड़ा थोड़ा करके सारे ही आ, जो ग्रीन हाउस है ना आपने इन पे डाल देते हैं। ओके ठीक है, पहले वाले पे डल रहा है और मुझे नहीं पता इसकी कैपेसिटी कितनी है वाटर की। अपने शिप भी मर रहे थे, अब शिप के पास पानी की तो कमी नहीं है लेकिन फूड की कमी है यार। मैं खाने का क्या करूँ बे, मैं टीएमआर बनाने का भी इंस्टेंट खरीद सकता हूँ, बट दिक्कत पता है क्या है, दिक्कत इतनी सी है कि वो बड़ा महंगा है। सोचो एनिमल के अंदर मैं सबसे बड़ा वाले खरीदने वाला हूँ, ये जो एक इकतालीस का है, और इसलिए क्योंकि एक ही बार में इसमें पैंतालीस हजार लीटर खाना बन जाएगा। अभी छोटे मोटे खरीदूंगा ना तो अपने को वही रिपीटेड प्रोसेस करनी पड़ेगी, और बन कितना रहा है इसमें सिर्फ दस दस हजार लीटर, तो इसलिए वही खरीदेंगे अपन सीधा सीधा। वैसे देखो घास तो अपने पास में दुनिया भर की पड़ी हुई है, खाना तो अपन इनको ऐसे भी डाल सकते हैं। वैसे मिल्क कितना है यहाँ पे, मिल्क है सिर्फ पांच हजार लीटर, मिल्क भी बेच के आ सकते हैं अपन देखा जाए तो, एक चौहत्तर का है ना, तो एक्सेप्ट करते हैं इस वाले कॉन्ट्रैक्ट को। ऑलराइट चलो डन, सारा पानी आ, अब अब दोबारा टैंकर नहीं लाएंगे अपन, ठीक है। इस वाले टैंकर को यहीं पे खाली कर देते हैं और ये ट्रक ही लेके चलते हैं, ठीक है। इतना बड़ा जो कॉन्ट्रैक्ट है ना, वो कॉन्ट्रैक्ट अपन डेफिनेटली कार के साथ में नहीं कर पाएंगे। कर सकते हैं अपन अगर करना चाहे तो, पर कितना टाइम लग जाएगा उसमें। सोचो एक एक पेलेट अपन उठा उठा के उस कार में रखेंगे, फिर उसको बेचेंगे, फिर दोबारा आएंगे, फिर कार में ले जाएंगे। इसके वजह अगर अपन एक ही बड़ा ट्रेलर खरीद लेंगे ना तो काफी सही रहेगा, वो ऑटोमेटिकली लोड भी करवा लेगा पेलेट्स को। और राइट, तो इसको लीज पे ले लेते हैं, अट्ठाईस सौ डॉलर इसके लीजिंग कॉस्ट कटेगी एंड डन। मुझे पता है ये थोड़ा सा फ्रेम ड्रॉप का इशू करेगा, लेकिन कोई बात नहीं है। अब अपने पास में सिर्फ बचे छत्तीस हजार डॉलर, ओके। और पैसे धीरे धीरे बढ़ रहे हैं because जो सोलर प्लेट है ना अपनी, उसकी इन्वेस्टमेंट धीरे धीरे, मतलब उसके जो पैसे है ना वो थोड़े थोड़े करके मिल रहे हैं अपने को थोड़े थोड़े टाइम में। अब हम चलते पेलेट के अंदर, और अब अपने को वेट, पहले तो कॉन्ट्रैक्ट देखते हैं अपने को कॉन्ट्रैक्ट में सप्लाई कितना करना है। तो अपने को सप्लाई करना है उनतीस हजार लीटर एक, कहाँ है, सुपर मार्केट में, ठीक है भाई। उनतीस हजार लीटर तो काफी कम है, अपन अभी कर देंगे। ऑलराइट, ये रहेगा एक के पेलेट। अब मैं करता हूँ सीधे आठ, ओके ठीक है डन। तो अपने पास में हो चुके इतने से पेलेट देखे आने अपने को, और अभी देखो बस खाली कितने पैसे अपने को मिलने वाले हैं। अब इन सबको एक बार में लोड हो जाए ये सारी चीजें, इसलिए अपन पूरा पीछे करेंगे एंड अपनी गाड़ी को एकदम इनके पास में लगाएंगे। और मेरे प्लीज ऑटो लोड करवा लेना सारी चीजों को, ठीक है, एंड डन, ठीक है ठीक है ठीक है भाई, क्या मस्त है यार। ये देखो, इसलिए मैं ये करता हूँ चीजें। ये देखो, ये ऑटो लोड जब करवा लेते हैं ना तो अपने को बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आती है। बेल्ट हटाते हैं एंड दोबारा से ऑटो लोड करवाते हैं एंड डन। उनतीस हजार चार सौ लीटर, अपन दो सौ लीटर एक्स्ट्रा ले जा रहे हैं, लेकिन ठीक है वो दो सौ लीटर का प्रॉफिट अपने को ही मिलने वाला है। अरे यार ये कहाँ अटक रहा है बे, एक काम करता हूँ पूरा आगे ले जाके अब टर्न करवाते इसको। ओ ठीक है, नहीं अटका। एंड ये आ गया सुपर मार्केट, यहीं पे डलवाना है अपने को इन सारी चीज़ों को। तो सारे जा रहे हैं अपने कॉन्ट्रैक्ट की चीज़ें। अरे काम करता हूँ ना मैं उत्तर के, रुको मैं खुद भी तो उठा उठा के ऐसे डाल सकता हूँ इनको, है ना, इतने ज़्यादा वेट में तो है नहीं है, आराम से अपन मस्त डाल सकते हैं ना यहाँ पे फेंक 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 के। चलो भाई ले लो ले लो जल्दी से। ये देखो भाई, अरे क्या मस्त जा रहे हैं यार। ओके वेट, मेरा कॉन्ट्रैक्ट तो ऑलरेडी डन हो चुका होगा। ये देखो कॉन्ट्रैक्ट एक्टिव, और नाइन्टी फोर परसेंट ही हुआ अभी तो। क्यों भाई ये है ना, और नाइन्टी सेवन परसेंट वेट, ये क्या बात हुई। अरे वेट, यहाँ पे आगे एक और प्लेट रह गई, इसको जाने देते हैं। हाँ यार मैं सोचूं उनतीस हजार लीटर मांगे थे मैं, और उनतीस हजार चार सौ लीटर एक्स्ट्रा लाया था एंड ट्रांसफर कंप्लीट। और ये जो एक्स्ट्रा पैसे भी बढ़ रहे हैं ना, ये बढ़े अपने एक्स्ट्रा एक जो 400 लीटर अपन एक्स्ट्रा खरीद के ले आए थे ना, तो चलो इसको करते हैं अपन कलेक्ट। एंड अपने पास में सीधे आ चुके हैं एक चौहत्तर। तो मैंने बोला था ना ये जो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं ना ये बहुत सही होते हैं, मतलब थोड़े थोड़े टाइम में आते हैं, इतना प्रॉफिट दे जाते हैं ना, ये कभी कभार ही आते हैं। एक काम करते हैं, मैं और कॉन्ट्रैक्ट देखता हूँ क्या और है अपने पास में, सप्लाई एंड ट्रांसपोर्ट और भी है। और राइट, तो पूरा पेलेट का सेक्शन चेक कर लिया मैंने, तो इसके अंदर कॉटन कहीं से कहीं तक नहीं है। तो कॉटन पता है, कॉटन वाला कॉन्ट्रैक्ट तभी डन हो सकता है जब अपन अपने खुद के फार्म में, तो मैं बताया ना बहुत पहले अपने कॉटन की फार्मिंग करी थी, तो वो वाली कॉटन की फार्मिंग करके अगर अपन सप्लाई करें ना ऐसे तो काम हो सकता है। बाय the way barley अपन बार्ले भी नहीं कर पाएंगे because barley भी वही अपने को फार्म से करके लाना पड़ेगा। शुगर अपन डेफिनेटली कर सकते हैं, पर शुगर वेट, शुगर का पेलेट देखो क्या मैं, शुगर किस रेट में मिल रही है अपने को। बार्ले और कॉटन तो डेफिनेटली नहीं कर पाएंगे अपने, वो अपने को खुद से अपनी फार्मिंग अपने फार्म के अंदर ग्रो करके बेच के आना, आ, बेचना पड़ेगा, तभी काम बनेगा उसका। ऑलराइट, शुगर के पेलेट अपनों ने ऑलरेडी पहले से खरीद रखे हैं, तो जस्ट अपन इस गाड़ी को बहुत ही सही से लगाते पहले तो। अरे यार ये तो इतनी जगह ठुके जा रही है ना, पता है ये ट्रक ना कंट्रोल नहीं होता, एक तो मेन इसकी प्रॉब्लम ना ये है, ठीक है कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे लगाते इसको। एंड चलो इन सारे पेलेट को लोड करवाते और I hope सारे पेलेट एक ही बार में आ जाए इसके ऊपर। ऑलराइट एंड डन। ओ भाई क्या स्पीड से खाली हो रही है, एंड डन। ठीक है बेल्ट खोल लो भाई, अब बेल्ट की क्या जरूरत है। ये देखो भाई सीधे 68,000। एंड यहाँ पे एक मशीन लगा रखी है मैंने, ये काई की है भाई, ओके लकड़ी काटने की मशीन है, लेकिन फिलहाल अपने पास में लकड़ी वकड़ी काटने का कुछ है भी नहीं है। और इसका जो मेलन में जो सीड वगैरह और फर्टिलाइजर वगैरह डालने का जो सीन है ना, ये मेरे को अभी तक समझ में नहीं आया कि यहाँ पर सीड और फर्टिलाइजर अपन डालेंगे कैसे। तो चलो यार इस वाले कल्टीवेटर को यहीं पे छुड़वा देते हैं। एंड ये जो पावरफुल ट्रैक्टर है ना ये लेके चल रहा हूँ मैं, because अब लेके आते हैं अपन मिक्स फूड बनाने की मशीन। ऑलराइट, तो शॉप पे आते हैं एनिमल्स के अंदर और अपन खरीदेंगे इस बार सबसे बड़ा वाला जो कि काफी महंगा है। एक्चुअली पता है जो मिक्स फूड है ना वो अपन सीधे शॉप से नहीं खरीद सकते, मतलब इस शॉप से तो डेफिनेटली खरीद सकते हैं, बट यहाँ से खरीदने में ना बहुत महंगा पड़ता है वो। ओके वेट, ये चीजें तो मैंने खरीद ली है। अब एक काम करते हैं, मिक्स फूड बनाने में चीजें चाहिए, तीन चार चीजें चाहिए अपने को, जिसमें से एक चीज इंपॉर्टेंट नहीं है। आ, जो मिनरल फीड है ना वो इंपॉर्टेंट नहीं है इतना, वो अगर नहीं भी डालेंगे अपन तो काम चल जाएगा। लेकिन दो तीन चीजें जैसे घास और जो स्ट्रो होती है वो चीजें तो मैं सोच रहा हूँ कि अपन खरीदते नहीं है, वो अपने घर से बन जाएगी, है ना, अपन घर से ही कर लेंगे उसको। लेकिन एक चीज जो अपने को डेफिनेटली खरीदनी पड़ेगी और वो है सिलेज। सिलेज अपन बना नहीं सकते डेफिनेटली, और इसके बिना काम नहीं बनेगा। तो मैं क्या सोच रहा हूँ कि कम से कम मिनिमम तीन सिलेज खरीद लेते हैं अपन, जो कि सात हज़ार डॉलर की मिल रही है, तो तीन ये खरीदते हैं, डन। तो चलो यार सिलेज अपनों ने लोड करवा दिए। अब मैं पता है क्या करता हूँ, ये जो गाड़ी है ना इसको पहले तो सीधी कर देता हूँ, because मैं जिस भी ड्राइवर को देने वाला हूँ ना उसका ना दिमाग खराब हो जाएगा, बट वो ले जा नहीं पाएगा इसको। तो अब अपन ना मैप के ऊपर इसको करते सेट डेस्टिनेशन और इसको अपने घर भिजवा देते हैं अपने वेयर हाउस के पास में। एंड अबे अंधे ट्रैक्टर नहीं दिख रहा इधर खड़ा हुआ, वेट यार मैंने बोला ना इनके थोड़ा ना काम खराब होते हैं। तो इसलिए let's go, अपन ये वाला ट्रैक्टर लेके चलते हैं अभी। वैसे स्ट्रो की पड़ी हुई है वो देखो अपने काउ बांध के अंदर, बाकी सब तो चलो ठीक है। अभी एक काम करते हैं, ये देखो घास अपने पास में यहाँ पे बहुत सारी पड़ी हुई है सूखी घास, तो ये इसकी अपन बेल बना सकते हैं, लेकिन उसके लिए मेरे को एक चीज करनी पड़ेगी और वो है अपने को दोबारा से शॉप से एक बेलर खरीदना पड़ेगा। क्या पुराना मिल रहा है अपने को शॉप वगैरह में? नहीं मिल रहा है, तो एक बेल टूल खरीदना पड़ेगा मेरे को यार। और ठीक है, खरीद लेते हैं, वैसे भी बेल टूल की जरूरत पड़ने वाली है अपनों को। ओके ठीक है, उस वाले एक बंदे को भेज दिया है मैंने, वो बेलर जो भी अभी अपनों ने एक बेल टूल खरीदा है ना, मतलब खरीदा नहीं लीज पे लिया है, उसको लेके आ जाएगा। एंड अभी मैं सोच रहा हूँ कि वो जो अपना ट्रैक्टर है जो कि बेल को उठाने में मदद करेगा अपने, वो लेके आ जाते हैं, because उसके आगे ही अपने को अटैच करवा के बेल को उठाना पड़ेगा ना। ऑलराइट, ये रह गए दोनों बेल, तो इनको इस तरीके से उठाते हैं, ऐसे उठानी अपने को। अरे वाह वाह वाह, ठीक है ठीक है ठीक है, डन। एंड <laughs> मेरा ट्रैक्टर पीछे से पूरा उठ रहा है, लेकिन खैर जो भी है आ, अपने को जस्ट वहां तक लेके चलना है, जो कि हो ही जाएगा इतना तो। अरे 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 आराम से आराम से आराम से आराम से आराम से, अरे यार यार ये बिल्कुल पावरफुल नहीं है, कुछ भी बोलो। और डन, इन सबको यहाँ पे यहीं पे ड्रॉप करवा देता हूँ, ठीक है। ओके हटाओ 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 इसको, काम हो। ओ वेट, वो आ गया, ठीक है ठीक है, वो बेलर वाला भी आ गया बेल लेके। इधर ला इधर ला इधर ला, बस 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 बस, उतर जाओ उतर जाओ उतर जाओ उतर जाओ उतर जाओ, दे दो हमें हमारा ट्रैक्टर। पहले इसको करके देखते हैं। ओके तो इसको जस्ट अपने को नीचे करना है, आ, नीचे है ऑलरेडी वो, लेट्स गो। अरे ले रहा है यार, ये कितना सही है भाई। वेट वेट वेट, अब बस ये कितनी बेल निकालेगा यहाँ से मेरे को नहीं पता, बट यहाँ पे बहुत ज्यादा ढेर लगा रखा है मैंने तो। ओके एक घास एक बेल बना दी इसने, लेट्स गो। एक और 50% कंप्लीट, 70% और 100%। ये देखो खाली अपनों को ट्रैक्टर इधर से इधर घुमाना एक बार, और ये ना बेल की बेल निकाल देगा। ये देखो चार बेल तो ऐसे निकाल दी इसने, बट वेट यार बड़ी छोटी छोटी बेल निकाल रहा है, बट खैर छोड़ो जो भी है, इतना बड़ा ढेर एक झटके में निपटा देगा ये, ये देखो है ना। <laughs> कितना सही यार। वैसे मैंने बहुत सारी बेल निकाल दी और इतनी बेल निकालने की जरूरत है नहीं दरअसल। अब देखो इस बार ना कैलकुलेशन बड़ी परफेक्ट करेंगे अपन, मेरे को लग रहा है परफेक्ट करेंगे। तो एक तो पूरी बेल ये डाल देते हैं अपन इसके अंदर। ओके आ, देखो ये अभी पूरी हरी हरी हो चुकी है ना, और एकदम से अरे नहीं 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 नहीं, ऑलराइट इसको धीरे धीरे चलाते हैं यार। ये देखो, अरे यार टायर के, अरे नहीं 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 यार ये तो इतनी छोटी है। सोचो दो मिनट पहले मैं इतनी भारी बेल लेके आया हूँ, नौ हजार लीटर की दो दो बेल एक साथ उठा के लाया है, तो इसको इतने से में दिक्कत आ रही है बताओ। ओके ठीक है, ये बड़ी ही अनऑप्टिमाइज तरीके से डाल रहा है। Wait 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 wait, ये एक्सेप्ट क्यों नहीं कर रहा है ब्रो? यार तो दिमाग खराब है क्या सच में? अरे वाह यार वाह, स्कैम हो गया अपने साथ में एक बहुत ही गंदा वाला। <laughs> पता है क्या हुआ, ये देखो अगर अपन शॉप में जाके यहाँ पे बे-, बेल कहाँ गई, बेल ये देखो, बेल में देखे ना तो ये है, हे ये देखो ये जो बेल है ना ये हे की बेल है, इसमें घास की बेल है ही नहीं, और अपनों ने जो बेल बनाई है ना ये बना दी अपनों ने घास की बेल। ओके मेरे पास ना अभी एक दूसरा आइडिया है कि देखो घास तो अपने पास में इतनी सारी पड़ी हुई है यार, मैं चाहूँ ना तो शॉप में जाके डायरेक्ट खरीद भी सकता हूँ। ये देखो चौदह सौ चौदह सौ डॉलर की मिलेगी अपनों को, एंड अगर मैं आठ टक बेल खरीद लेता हूँ ना तो कितने की ग्यारह हजार डॉलर की बन जाएगी। तो मैं अभी इसलिए नहीं खरीदना चाहता हूँ इसको। तो एक काम आइडिया है मेरे पास में कि जो टेडर होते हैं ना, एक टेडर अपन लीज पे ले आते हैं, तो ये जितनी भी घास पड़ी हुई है ना अपने पास यहाँ पे, इस सबको अपन फटाफट से सुखा के आ, सुखा देंगे ना तो ये पूरी घास हे में बदल जाएगी और फिर अपन इसकी बेल निकाल सकते हैं और वो बेल आसानी से काम कर जाएगी। काश यार ऐसा कुछ ऑप्शन होता कि ये जितनी भी बेल्स मैंने बना दी ना गलती से, मैं इन बेल्स को भी तोड़ पाता दोबारा से, कितना सही रहता। बाकी कोई दिक्कत नहीं है, बेल्स ना मैं काम करूंगा, जो शीप है ना तो शीप के सामने अपन बेल्स को डाल देंगे, फिर कोई टेंशन नहीं रहेगी। इसको अनफोल्ड करते हैं और ये सारी घास सुखानी है अब अपनों को, तो ये चीज़ चाहिए थी अपने को दरअसल। एंड बस ये ट्रैक्टर चल जाए अपना अच्छे से। और राइट फिलहाल मेरे को ना इस ट्रक की जरूरत है, because truck के पीछे लगा हुआ है ट्रेलर जो कि अपने आप लोड करवा लेगा चीज़ों को, काफी मजा आ जाएगा अपने को, बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा। तो ये जितनी भी बेल पड़ी हुई है ना यहाँ पे, मैं सोच रहा हूँ सारी बेल को कलेक्ट कर लेते हैं एक बार, है ना, ताकि बीच में नहीं आएगी यहाँ पे, नहीं तो ना इसके बीच में आ जाएगी सारी चीजें। ऑल राइट यार ये ट्रक नहीं चलेगा अभी तो, अभी चल जा नूब। तो चलो यार थोड़ा टाइम लगा, लेकिन सारी की सारी बेल्स अपने ट्रेलर के ऊपर लोड हो चुकी है। अब देखो यार ये बेल्स अपन खाली तो नहीं जाने देंगे मेरे हिसाब से ना, ये जो शीप है ना ये इसको एक्सेप्ट कर लेंगे जरूर से। खाना डाल दिया क्या मैंने? ओ बेल तो मैंने डाल दी है। एंड एक बार मेरे को यहाँ से देखने दो, because वहां से बेल ना बिल्कुल गायब नहीं हो रही है। अरे वाह यार घास एकदम हंड्रेड परसेंट डल गई यहाँ पे। एक्चुअली इनके जो फार्म है ना ये वाला शीप बान, इसकी कैपेसिटी नहीं है ज्यादा खाना रखने की, लेकिन क्या जो भी है यहाँ पे काफी सारा खाना डाल दिया है मैंने, तो अब ना ऑटोमेटिकली खाना उठा लेंगे ये लोग यहाँ से। एंड ये देखो टाइम लग रहा, बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा इसके अंदर। हो गया ना, कितना टाइम लगा इसमें, <laughs> एक सेकंड भी नहीं लगा मुश्किल से, पांच सेकंड। ओके एक लाइन और रह गई बीच में, इसको भी कर लेते हैं। यार ये कितना सही दिखता है ना ऐसे ढेर के ढेर के ऊपर से जब निकलता है तो। मेरे टायर देखो यार एक बार कितने हरे हरे हो चुकी है। इसको एक बार धोएंगे ना अपन तो ये निकले। ये देखो पीछे वाले टायर देखो, ये एकदम काले, और इनको देखो जस्ट। वैसे यहाँ पे कितनी बेल हो चुकी है, काफी सारी बेल हो चुकी है, लेकिन एक काम करते हैं थोड़ा और निकाल ही लेते हैं ना। ऑल राइट इसको एक्टिवेट करते हैं एंड अब देखना आप तो बड़ी आसानी से ले लेगी इस वाली को ये। तो चलो फिलहाल थोड़ा बहुत तुक्का लगाते हैं एंड परफेक्ट टीएमआर बनाने का ट्राई करते हैं। लास्ट टाइम अपनों ने बना लिया था टीएमआर, मतलब मिक्स फूड जो रहता है ना वो पूरी तरीके से बना लिया था, बस खाली थोड़ी दिक्कत हो गई थी कि एक इनमें इन तीन में से एक चीज ना अपने रेड में जा रही थी, बस इतनी सी प्रॉब्लम। और राइट तो इसको ना इसके साथ में सामने लगाऊंगा मैं बिल्कुल भी, एंड इसके बेल्ट खुलवा देते हैं एंड डन, ताकि ना यहीं से उठा के इसी में डाल देंगे सीधे सीधे। I hope perfect बने, इस बार कोई दिक्कत ना आए। एंड डन, ठीक है ठीक है ठीक है, हो गया हो गया हो गया। अरे वाह यार, अब देखो अपनी जो मिनरल है वो भी ग्रीन में चल, देखो अभी सारी चीजें ग्रीन ग्रीन के अंदर आ चुकी है। अब देखो घास ना सारे नहीं डालेंगे अपन, थोड़ी सी ऐसे लटका के रखेंगे ताकि जैसे ये हंड्रेड परसेंट होगा तो ये ऑटोमेटिकली रुक जाएगा सारा आइटम यहाँ पे। एंड रुक गया, ठीक है। तो अभी इस घास को अपन फिर से पीछे ले आते हैं एंड डन, इसको यहीं खड़ा कर देते हैं। एंड अगर इधर देखते हैं अपन तो हंड्रेड परसेंट बन चुका है अपना मिक्स फूड। Let's go, पहले अपनी गाड़ी को यहाँ से निकालते हैं अब सबसे पहले तो। एंड इस बार देखना यहाँ पे ऑल राइट, ठीक है, रुको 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 रुको, बस इस पूरे को डलने देते एक बार, उसके बाद ही देखेंगे कि क्या खाना डला आपने। और यहाँ पे देखो सिर्फ टीएमआर बढ़ रहा है इस बार, ना तो हे बढ़ रही है ना ही घास बढ़ रही है, सिर्फ और सिर्फ बढ़ रहा है तो मिक्स फूड। अब देखो यहाँ पे ना तो घास बढ़ी ना हे बढ़ी, इसका मतलब इस बार जो अपनों ने मिक्स फूड बनाया वो एकदम परफेक्ट रेशियो में बनाया। ऑलराइट सो चलो यार फाइनली टीएमआर अपना दोबारा से बन चुका है मिक्स फूड। और देखो इस बार रेशियो भी परफेक्ट है, बस दिक्कत ये है कि आ, बेल अपनी पूरी बच चुकी है। आ, पता है क्या, क्योंकि अपने पास जो सिलेस थी ना, यानी कि वो जो सफेद कलर की बेल, वो काफी कम थी, लेकिन ठीक है फिर भी 50 परसेंट बन चुका है, यानी कि तेईस हजार लीटर खाना बन गया है। तो चलो ये भी डाल के आ जाते हैं। पता है मिक्स फूड बनाने और ये सब इतनी लंबी प्रोसेस करने के पीछे एक ही रीजन है, और वो है क्योंकि इनकी एफिशिएंसी बहुत कम है अभी। इनका दूध का प्रोडक्शन वगैरह वगैरह कितना धीरे, कितना स्लो है। इतने टाइम से मैंने यहाँ पे बांध लगा रखा है, लेकिन अभी तक जाके इन्होंने सिर्फ पांच हजार लीटर दूध दे रखा है। तो बस ठीक है डन। एंड अभी अगर यहाँ पे देखें ना अपन तो टी एम आर सड़सठ हजार लीटर डाल दिया है अपनों ने। और मिल्क देखो अभी इनकी जो प्रोडक्शन है ना, एफिशिएंसी, वो एकदम हंड्रेड परसेंट है। तो अभी काफी सही से ये लोग काम करने वाले हैं। ओके वेट, मेरे पास वैसे एटी नाइन थाउज़ेंड रुपये पड़े हुए अभी। तो पता है मैं क्या सोच रहा हूँ कि इसके पास में ना शिप का अपने पास में एक तो पड़ा हुआ है। आ, एक और कोई सा कोई सा प्रोडक्ट एनिमल का ना बाँध लगाते अपन, ठीक है। अब मैं सोच रहा हूँ बी वगैरह अपन करते हैं, लेकिन बी चिकन यानी कि मुर्गियाँ वगैरह इन सब का सेपरेट वीडियो के अंदर करेंगे कभी। फिलहाल अपने ना शिप का ऑलरेडी एक बना रखा ना, तो एक और बाँध लेते हैं ये छब्बीस हज़ार का ही मिल रहा है, देखो कितना बड़ा मिल रहा है इस बार। तो ये लेते हैं और एक और शिप का ही डाल देते हैं यहाँ पे, है ना। तो शिप में यहाँ पे लगाऊँ या फिर कहीं और लगाया, यार ये बहुत बड़ा है सच में देखा जाए तो। वेट मैं सोचा हूँ ये जगह ठीक है, यहाँ पे लगा देते हैं एंड डन। ऑलराइट हटाते इसको एंड एक बार उसको घूम के आ जाते हैं। वैसे मेरे हिसाब से रात हो रही ना, एक बार मैं सो जाता हूँ। अब हंड्रेड परसेंट कोई भी जानवर नहीं मरेगा, अब अपन बहुत ही आसानी से एंड बिना किसी टेंशन के सो सकते हैं। तो चलो यार इस वाली वीडियो को यहीं पे एंड कर देते हैं एंड आई होप कि ये वाली वीडियो सभी लोगों को अच्छी लगी होगी एंड अपन मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर। बाय।